हेलो दोस्तों, मैं इस वीडियो में एक Lenovo All-in-One को unboxing करने वाला हूं। जैसे कि हम, मेरे पास ये मॉडल है Lenovo V30a 22iil। तो इसमें हम लोग देखेंगे ये All-in-One में क्या कॉन्फ़िगरेशन है और क्या-क्या इस, इस बॉक्स में अपने को मिलता है। तो हम लोग देख लेते हैं। सबसे पहले कीबोर्ड। कीबोर्ड तो All-in-One के साथ में तो ये ईयरफोन सॉरी वायरलेस कीबोर्ड देना चाहिए, आ, लेकिन ये लोग पता नहीं वायर कीबोर्ड क्यों देते हैं, यूएसबी कीबोर्ड। कीबोर्ड तो अच्छा है, उसके ऊपर जो कवर है धूल मिट्टी से बचा रहेगा, जल्दी ख़राब नहीं होगा कीबोर्ड अगर वो आपके ऊपर वो कवर अगर कीबोर्ड के ऊपर रहा तो ये तो अच्छा है, बट ये लोग को वायरलेस कीबोर्ड देना चाहिए जब भी All-in-One ले रहे तो। तो ये थोड़ा सा इसमें वो है। तो और देख लेते हैं हम लोग को क्या मिलता है। इसको रखता हूँ साइड में, इसको रखता हूँ साइड में। अभी और देखते हैं इस बॉक्स में क्या अपने को मिलने वाला है। इसको निकालता हूँ, ये देखते हैं इसमें क्या मिलता है अपने को। एडाप्टर रहेगा All-in-One का, All-in-One का एडाप्टर, हाँ All-in-One का एडाप्टर है। इसमें आपको माउस भी मिल जाता है, मतलब ये All-in-One के साथ में कीबोर्ड माउस साथ में रहता है, और मतलब सभी ऑल All-in-One के साथ में कीबोर्ड माउस रहता है, डेस्कटॉप भी लेंगे तो भी। ये देखिए कुछ इस तरीके का है, जैसे कि आप लोग के पास यूएसबी टाइप जो लैपटॉप के चार्जर आ रहे थे उसी तरीके से इसका भी है। और ये भी पावर कोड है, ये देखिए पावर कोड इसमें लगा देंगे अगर फर्स्ट टाइम आप लोग कनेक्ट कर रहे हैं तो इस तरीके से कुछ चार्जर कनेक्ट करेंगे। और बाकी ये तो वायर, वायर को करने के लिए है। और ये अपने को मिल जाता है मैनुअल, इसमें देख सकते हैं ये किस किस सिस्टम के लिए है। जैसे ये मैं इसका कॉन्फ़िगरेशन अगर बता दूं आपको तो ये विंडोज सॉरी ये इसका जो मॉडल है Lenovo V30a 22iil, i5 ten generation है, eight G B RAM, one T B hard disk, और ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, डॉस है। ऑपरेटिंग सिस्टम आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, जो भी आप इंस्टॉल करें, उबंटू, लिनक्स, फेडोरा, विंडोज, जो भी आप इंस्टॉल करना चाहते हो कर सकते हैं आप लोग। और जो इसमें प्रोसेसर है वो टेन जनरेशन है, टेन जनरेशन है, कोर आई फाइव और टू कोर है, फोर थ्रेड है, इसे चार एम बी कैसे है इसका। और जो इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम है वो तो डॉस है, इसमें मतलब विंडोज़ आपको नहीं मिलेगा। तो अगर फर्स्ट टाइम आप कनेक्ट कर रहे हैं तो इसको घुमा सकते हैं, अगर आपको वो स्क्रू टाइट करने के लिए नहीं मिला तो इसको घुमाएंगे तो हो सकता है आपका इधर उधर हो गया हो। और जो इसमें मेमोरी है वो एट जी बी है, रैम एट जी बी है और D D R four three two double zero three two double zero mega hertz की रैम लगती है इसमें। और इसमें दो स्लॉट, दो रैम स्लॉट है, पर स्लॉट में सोलह जी बी लगा सकते हैं, पर स्लॉट सोलह जी बी कर सकते हैं। और मैक्सिमम आप बत्तीस जी बी, मतलब दो स्लॉट है इसमें एट जी बी लगी हुई है और अगर आपको बढ़ाना है तो एट जी बी और करके सोलह जी बी कर सकते हैं आप लोग। इसमें जो हार्ड ड्राइव है वो वन टी बी है, seventy, seventy two hundred, seven thousand two hundred R P M है इसका। और ऑप्टिकल ड्राइव बोले तो इसका डी वी डी राइटर नहीं है इसमें। और ये देखिए कुछ इस तरीके का दिख रहा है, इसमें स्पीकर थ्री डब्ल्यू एक्स टू है, ए सी एडाप्टर सिक्सटी फाइव वाट का ग्राफिक इसमें integrated Intel U H D graphic है। और पोर्ट, पोर्ट अभी मैं बताता हूँ इसमें कितना है। Camera seven twenty pixel H D with thin shutter करके है। और इसमें वायरलेस भी है, ब्लूटूथ भी है और आपका लैन, लैन भी मिल जाता है इसमें आपको। अभी हम लोग देख लेते हैं इसमें क्या क्या पोर्ट है क्या नहीं है। तो इसमें हम लोग को इसका जो स्क्रीन है ना, वो स्क्रीन इक्कीस पॉइंट फाइव, twenty one point five F H D. इसका जो रेजोल्यूशन साइज है nineteen twenty into ten eighty है। I P S anti glare screen इसकी है। और देखिए इसमें पोर्ट जो है, पोर्ट एच डी एम आई दिया हुआ है अपना चार्जर लगाने के लिए, लाइन है। और ये एच डी एम आई दो पोर्ट दिया हुआ है, यू एस बी आपको तीन दिया हुआ पीछे साइड में, और तीन ही आपको यहाँ पे दिखाई देगा साइड में।
कार रीडर लगाने के लिए भी है। ये कॉम्बो आडियो जैकपोर्ट है। ये इसका स्पीकर, ये इसका स्पीकर है। यहाँ पे भी आपका नीचे साइड में स्पीकर मिल जाता है आपको। स्पीकर तो अच्छा है। ये साइड में देखते हैं अपने को क्या मिलता है। इसमें आप लोग को मतलब अगर आपको डीवीडी राइटर लगाना है तो इसमें जगह दिया हुआ है, डीवीडी राइटर लगा सकते हैं। इसका प्राइस जो आता है जो कि 50 से 55 के बीच में आपको मिल जाएगा अगर इसको निकालना चाहते हैं आप लोग तो। इस तरीके से इसको फिट कर सकते हैं, निकाल भी सकते हैं। वो लॉक दिया हुआ है, ये देखिए ये लॉक है। इसको जैसे ऊपर करेंगे और इसको ऊपर की साइड में उठाएंगे तो हो जाएगा। ये देखिए मैंने ऑन किया ये सिस्टम को तो इसमें नो ऑपरेटिंग सिस्टम ऑन करके दिखा रहा है और press F one enter BIOS setup, BIOS setup में जाने के लिए दिखा रहा है। और जैसे कि अगर इसमें विंडोज इंस्टॉल करने, विंडोज इंस्टॉल करने के लिए जा रहे हैं तो इसका बूट मेनू की बता देता हूँ, एफ ट्वेल्व है। जैसे कि Lenovo, Lenovo लैपटॉप हो या डेस्कटॉप हो, दोनों का एफ ट्वेल्व ही होता है। ओके, तो आप लोग अगर ऑपरेटिंग सिस्टम इसमें इंस्टॉल करना चाहते हैं तो, तो आप लोग कर लीजिए, पहले आईएसओ डाउनलोड कर लीजिए और फिर उसके बाद रूफस सॉफ्टवेयर से, ये देखिए मैंने पेन ड्राइव बनाया है रूफस सॉफ्टवेयर से, जीपीटी फॉर्मेट में बनाया है क्योंकि लेटेस्ट जो है वो जीपीटी फॉर्मेट में अच्छा है लेटेस्ट, तो जीपीटी फॉर्मेट। ये देखिए आपका कैमरा जो है ये 720 पिक्सल और इसमें शटर भी है, मतलब ये ओके। इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching this video, please subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।